ओम शांति। आइए सुनते हैं Aaj ki murli का Homework राजयोगी बी.के. भारत भूषण जी के मुख कमल से। आपको बता दें, भ्राता जी पानीपत ज्ञान मानसरोवर रिट्रीट सेंटर के निदेशक हैं और साइंटिस्ट एंड इंजीनियरिंग विंग के नेशनल कोऑर्डिनेटर भी हैं। अब सुनते हैं आज बाबा ने मुरली में हमें क्या एक्सचेंज करने को कहा और शरीर के हिसाब किताब कैसे चुकता करें।
ओम शांति। आज प्यारे बाबा के 27 अप्रैल की मुरली का Homework सुनते हैं। बाबा ने आज अटेंशन खिंचवाया, सवेरे सवेरे उठ शरीर से न्यारा होने की ड्रिल करनी है। बच्चे, पुरानी दुनिया, पुराना चोला, कुछ भी याद ना आए, सब कुछ भूला हुआ हो, तो विशेष सुबह अमृत वेले पावरफुल योग। योग तो बहुत बच्चे करते हैं, लेकिन अक्सर पूछते हैं कि पावरफुल योग कितनों का रहा, तो उसमें बहुत थोड़े हाथ मिलते हैं। क्लास में अगर 30 भाई बहन हाथ खड़ा करेंगे कि हमारा आज अमृत वेला किया, फिर दूसरा प्रश्न पूछते हैं जिसका शक्तिशाली योग, उठे तो लगे बैटरी चार्ज हो गई, तो उसमें हार्डली 30 में से कोई एक दो कभी मिलते हैं, दो एक। तो उसका कारण आज बाबा ने बड़ा अच्छा उसका तरीका बताया कि सवेरे सवेरे उठ शरीर से न्यारा होने की ड्रिल, और सब कुछ भूला हुआ हो, कुछ याद ना आए, मतलब ये अभ्यास सबसे पहला संकल्प ये कर लेना चाहिए। गुड मॉर्निंग करके बाबा से बड़े प्यार में अच्छी तरह डूब के जब बैठते हैं, उस वक्त दृढ़ संकल्प ये कि शरीर जरा भी याद ना आए, भूला हुआ हो, और न्यारा होके फिर आगे क्या करना है, बाबा के किसी संबंध और एक प्राप्ति को सामने रख के उसमें अच्छी तरह से खो जाना है। तो फिर आपका अमृत वेला बहुत अच्छा पावरफुल होगा और ये ड्रिल बड़ी अच्छी रहेगी। फिर प्यारे बाबा ने आज कहा कि बच्चे, लौकिक बाप का वर्षा पारलौकिक बाप से तुम आकर एक्सचेंज करते हो। अरे बच्चे, कहाँ वे बादशाही और कहाँ ये गदाई। हाँ, पारलौकिक बाप का वर्षा तो बादशाही, और कलयुगी कितनी भी प्राप्तियां उसको बाबा ने कहा गदाई। तो इसलिए बच्चे वो एक्सचेंज करते हो। फिर बाबा ने कहा कि बच्चे, यहाँ तुम आए हो, किस लिए आए हो? जीते जी मरने बाप पर न्योछावर होते हैं, तो न्योछावर होते हैं। फिर बाबा कहते हैं अच्छा बच्चे ट्रस्टी होकर संभालो।
तो ट्रस्टी शब्द कितना सुंदर है। ट्रस्टी को बार बार याद रहता है, मेरा कुछ नहीं, मेरा तो सब कुछ बाबा, ये सब कुछ बाबा का है, तन बाबा का, मन बाबा का, धन बाबा का, सब चीज़ें बाबा की। तो इसे कहेंगे ट्रस्टी। अगर पूरे ट्रस्टी बन गए तो समझो पूरे न्यौछावर हो गए। तो हमें पूरा न्यौछावर होना है। फिर प्यारे बाबा ने आज कहा, कोई भी बात विशेष हो तो कल्याण की भावना देखने सुनने वाले परदर्शन मुक्त भाव, परदर्शन मुक्त भाव बनने के लिए बाबा ने कहा कल्याण की भावना से देखने, हर बात में कल्याण समाया। अगर इस बात को अंडरलाइन कर लें निश्चय, तो फिर कोई भी बात देखते सुनते आप उससे मुक्त रहेंगे। हर बात में कल्याण है, ये सदा याद रखें। बाबा ने कहा संगठन जितना बड़ा बातें भी होती, जो बातें आएंगी अगर ये सोचो हर बात में कल्याण है। कोई किसी के लिए सुना रहा है, ये विघ्न डालता, ये करता, इसमें भी कल्याण है, इसकी सहन शक्ति बढ़ रही है। इस तरह हर चीज को कल्याण की दृष्टि से देखें तो नफरत भी नहीं आएगी और किसी के प्रति घृणा नफरत से मुक्त होंगे। तब बाबा ने कहा बच्चे अगर अपने को जिम्मेवार समझते हो, सुनना पड़ता है और हम निमित्त जिम्मेवार हैं, तो बाबा ने कहा अपनी ब्रेक को पावरफुल बनाओ। देखा सुना जहां तक हो सका कल्याण किया और फुल स्टॉप, फिर फुल स्टॉप एक सेकंड में बात खत्म हुई, ऐसे भूल गई जैसे पिछले जन्म में हुई हो। तो ये प्रैक्टिस करने के लिए बाबा ने कहा। फिर आज के मुरली में विशेष बाबा ने स्लोगन, अपने संतुष्ट खुशनुमा जीवन से हर कदम में सेवा करने वाले ही सच्चे सेवाधारी हैं। तो संतुष्टता है तो वह खुशनुमा जीवन स्वतः बन जाएगी, क्योंकि बाबा का वरदान है संतुष्टता ही प्रसन्नता का आधार है। और जो संतुष्ट है वो नेचुरल हर कदम में सेवा करने वाले स्वतः ही सच्चे सेवाधारी बन जाते हैं। इसलिए बीमारी आदि भी आए तो भी संतुष्ट रहना है। बाबा ने आज कितनी बड़ी बात मुरली में खोली, रहा हुआ हिसाब किताब चुकतू करना है, या तो बच्चे योग से या सजा से, लेकिन सजाएं बहुत कड़ी होती हैं, इससे और पद भी भ्रष्ट हो जाता है, इससे तो बीमारी से चुकतू होता तो अच्छा है। देखो बाबा ने कितनी गहरी बात बताई कि बच्चे आप बीमार में बीमारी अगर आती है तो डोंट वरी, उसमें तो अच्छा ही है, उसमें कल्याण ही है। जब प्यारे हमारे जगदीश भाई का शरीर छूटा तो गुलजार दादी भोग लेके गई, तो उनको शारीरिक बीमारी काफ़ी आई थी, तो बाबा से पूछा, बाबा इतना अमूल्य रतन और इनको बीमारी क्यों आई, इतना ये बीमारी भोगना क्यों भुगतनी पड़ी? तो बाबा ने कहा कि बच्चे का दृढ़ संकल्प था कि बाबा मैं सजाएं नहीं खानी, बिल्कुल पास विदानर होके जाना है, यहाँ भले हिसाब किताब चुकतू हो जाए। तो इनका यहाँ ही हिसाब किताब ये चुकतू हुआ है। तो देखो कितना गहरा राज। और आज बाबा ने भी वही बात कही कि बच्चे सजाओं से अच्छा तो ये है कि यहाँ बीमारी आदि से भी चुकतो, और योग बल सबसे बड़ा तो योग का प्रयोग करें, योग से जो चुकतो होता है उससे तो पद भी बहुत ऊंचा। तो ये एक हम और लेकिन बीमारी आए तो भी घबराना नहीं, उसमें बीमारी से भी चुकतो हो रहा है और बीमारी में योग युक्त भी, इसी से हमारी फिर संतुष्ट जीवन बनेगी और खुशनुमा जीवन बनेगी। तो संतुष्ट, संतुष्टता में याद रखना है, मुझे खुद से भी संतुष्ट रहना है, मुझे परिवार वालों से भी संतुष्ट रहना है, मुझे ड्रामा से भी संतुष्ट रहना है, मुझे प्यारे बाबा से भी संतुष्ट रहना। कहीं बाबा से भी असंतुष्ट हो जाते हैं, बाबा आपने मेरा पहले क्यों नहीं पार्ट खोला, बताओ मैं पहले आती ना, मैं कुमारी होती, मैं भी टीचर बन के खूब सेवा करती। तो कई प्रकार के बाबा को कंप्लेन उलाहने जब देते हैं तो बाबा से संतुष्टता हो, बाबा से भी संतुष्ट, ड्रामा में जो पार्ट है उससे भी संतुष्ट और खुद से भी संतुष्ट, हर बात में सदा संतुष्ट रहने वाले, तब बाबा ने कहा वही सच्चे सेवाधारी हैं। ये है Aaj ki murli का Homework. दिन भर ध्यान रखना है, संतुष्टता के पुष्प बरसते रहें, हर बात में कल्याण की भावना से देखना है और विशेष अमृत वेले ड्रिल करनी है, शरीर से न्यारा, दिन भर भी उस ड्रिल करनी है न्यारा प्यारा रहने की। ये है Aaj ki murli का Homework. ओम शांति।